आप सबी को मेरा अपनाम आसा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे मित्रो आज एक हैज प्लांट की चर्चा करेंगे हैज के रूप में आप इसको उप्योग में लाते हैं लेकिन क्या ये मैडिशनल हो सकता है हमारे लिए ये भी जानना बहुत जरूरी है और मुराया एक्ज इस्तु डिसोडर के इस्तमाल के लिए और डिसिस के थ्रॉपेटिक प्रोपर्टिस को बढ़ाने के लिए कुलिनरी परपस से इस्तमाल करते हैं जिसको आप लोग मीठा नीम या करीपत्ता कहते हैं उसको ये प्लांट है इससे बिल्कुल कन्फ्यूज नहीं होना चाहिए इसके पत्र कडवे होते हैं और आप उसको इस तरह से उपयोग में नहीं ला सकते हैं मुराया एक्जूटी का प्लांट है इसके यूज कड़ी पत्ते से थोड़े अलग होते हैं और ये पत्र कडवे भी होते हैं तो आप फैमिली वह ही सेम हो सकती है लेकिन गुन अलग होत करेंगे तो पीट में कोने वाले अफारे कि समशया अलसर कि समश aucune कि समशया तब ही उन सब को दूर करता है हमारे मेटाभोलिजम को रेगुलेट करने का कारह करता है ब्लड के अंदर ग्लूकोज को मेंटेन रखने के लिए रेगुलेट के अंदर लिपिड का लेवल भी भढ़ जाता है लिपिड प्रोफाइल को रेगुलेट रखने के लिए भी आप स्कोप योग में ला सकते हैं इसके इंफ्यूजन का आप सेवन कर सकते हैं 200 मिली लीटर आप गरम पानी ले लिजिए उसके अंदर 30 ग्राम के करीब 30 से 40 ग्राम इसके फूल डालकर बरतन को ढख दीजिए उसके बाद थंडा होने के बाद एक समय पर 20 से 25 मिली लीटरिस में से निकाल लीजिए और 24 घंटे के अंदर आपको इसका सेवन करना चाहिए रखने के लिए मेंटेन करने के लिए अप इसको पयोग मैं ला सकते हैं मित्रोव विभिन परकार की मेटाबोलिक जो डिसॉड़र्स हो जाते हैं उनको भी ठीक करने का कारे करता है यह सरीर के अंदर राएंट्यव ऑक्शिज timely और नाइट्रोजन स्पीशे और स्ली र्यड करता है एजिंग से हमें बचाता है स्किन की टोनिसीटी को मेंटेन करने का कारे करता है एंटी रिंकलिस की एक्टिविटी होती है कई बार आप देखेंगे कि स्किन जो है हमारी बहुत ज्यादा सौफ्ट हो जाती है और हड्डियों से स्किन का धिला हो जाना एक तरह से स्कितियों में आप इसके इंफ्यूजन का सेवन करते रहे साथ ही साथ इसके जो कॉमल पत्र आपको दिख रहे हैं कॉमल पत्र और मिल जाएं तो इसके फूल भी आप ले सकते हैं दोनों को मिलाकर पेस्ट बनाकर तो चाके उपर आप लगाए आप देखेंगे कि आसानी से रिंकल्स की समश्चा को दूर करता है डैडी स्किन को रिमूव करता है और फिर से यंग स्किन को प्रवाइड करने का कारे करता है मित्रो इसके पत्र का आप डिकॉक्शन बनाकर अगर बालों को धोते हैं तो बालों की विभिन परकार की जो समश्चा हैं चाहे स्प्लिट फ्रपेटिल कर दो जो आएंड्स की समस्शा हो fonction मौण की यॣ फिक हो जाती है च्यूंक है तो उसकी यृप्सक्रियोर natuur पोतें सी होती है आप उसको विभिन्द प्रकार के रोगों को करने के लिए उप्योग में यजा सकते रखते हैं बदलते हुए मौसम में होने वाले viral फिवर को मदि ठीक करता है या immunity के कम हो जाने के कारण बार बार होने वाले बुखार को भी ठीक रखता है इंट्रस्टाइन के बैक्टिरियास को मारने का कारे करता है और immunity को बढ़ाने का यह कारे करता है हम हम इसको हैज के रूप में लगा लेते हैं लेकिन दैनिक जीवन में उपयोग नहीं जानने के कारेंट सिर्फ हम इसको सुन्दरता के लिए ही जान पाते हैं और गुणों के लिए भी आप इसको जान सकते हैं मित्रों जैसे मैंने आपको बताया कि विभिन्ड परकार की बैक् लगाते हैं उनके प्रोटेक्शन के लिए उनमें कोई बैक्टीरियल फंगल वायरल किसी भी तरह का अटेक्ट ना हो उसकी भी शुरक्षा करता है और अपनी अगर आप और इस प्लांट के आप हैज लगा दीजे तो आपका जो वांटेड जो प्लांट है जो आपकी क्रॉ है वह आप आसानी से शुरक्षित रहती है उसके अंदर किसी भी परकार का किसी पैस्ट का किसी इंसक्ट का अटेक भी नहीं हो पाता है इसके पत्र कड़वे होते हैं और किसी भी परकार का जंगली जानवर भी इसको नुक्सान नहीं पहुचाता है यह माइक्रोबियल ले क्ल्टिवेशन के रूप में इसका उप्योग में ला सकते हैं कटिंग के माध्यम से आप इसको लगा सकते हैं रूटे सी कुल का ये प्लांट है और काफी उप्योगी है और जानकारी को जरूर सांजा किजे चैनल को सब्सक्राइब कर लेजे कल सुबहे 6 बज़े फिर झाल झाल